Hello everyone, welcome back to another video. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम सीखेंगे A silent and B silent letter के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। आज हम पहले ए silent letter के बारे में पढ़ेंगे, यानी ए कहाँ पर silent रहता है इसके बारे में। यदि ए के बाद डबल एल वाई, यदि ए के बाद डबल एल वाई आए तो ए जो है वो silent रहता है, क्या silent होता है, यानी आप इस चीज का ध्यान रखें। ए के बाद डबल एल वाई तो ए जो है वो हमारा silent रहता है। इतनी सी बात आप ध्यान रखें। जैसे म्यूजिकली, यहाँ पर डबल एल वाई है, इससे पहले ए है, सेम पैटर्न सब में है, तो इसे हम क्या पढ़ेंगे, musically, logically, romantically, physically, critically. यानी यहाँ पर जो ए है वो silent है। क्यों है? क्योंकि इसके बाद डबल एल वाई आया है तो ये है वो मौन हो जाता है, यानी silent हो जाता है। फर्स्ट रूल यही है ए का। इसके बाद हम नेक्स्ट बी silent के बारे में पढ़ रहे हैं, तो ध्यान से देखें, कई जो लोग हैं, कई जो स्टूडेंट्स हैं, कई जो कलीग्स हैं, वो क्या करते हैं, इस बी को भी प्रोनाउंस कर लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इंग्लिश के भी कुछ सिस्टम होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं जिन्हें हमें फॉलो करना होता है। अच्छी इंग्लिश, अपनी इंग्लिश को और ज़्यादा अच्छी बनाने के लिए, इम्प्रूव करने के लिए हमें ये रूल पता होने चाहिए। तो चलिए सीखते हैं। बी के बाद, सॉरी, यानी एम के बाद बी आए, क्या है, यदि एम दे रखा है किसी वर्ड में और उसके जस्ट बाद बी दे रखा है, मोस्टली ऐसा होता है, लेकिन इंग्लिश में क्या होता है, बहुत ज़्यादा एक्सेप्शन होते हैं। फिर भी आप इसे याद रखें कि एम के बाद आया बी, एम के बाद आया बी हमेशा लगभग क्या होता है, silent होता है। ठीक है, ये आप ध्यान रखें। जैसे देखिए ये है कॉम, इतना ही पढ़ा जाता है इसे कॉम, जब जबकि कई लोग इसे कॉम्ब ऐसे पढ़ लेते हैं, जो कि एक गलत तरीका है, एक गलत रॉन्ग प्रोनाउंसिएशन है। तो आपको क्या करना है, इसे पढ़ना है कॉम, इसे पढ़ना है बॉम, इसे पढ़ना है थम, थम क्या पढ़ना है, थम, इसे पढ़ना है डम। यानी यहाँ पर सभी जगह पर एम के बाद क्या आया है, बी आया है, इसे पढ़ा नहीं जाएगा, इसे प्रोनाउंस नहीं किया जाएगा। ठीक है गाइस, तो एम के बाद आया बी कभी बोला नहीं जाता है और इस तरह से इन्हें प्रोनाउंस करना होता है। बढ़ते नेक्स्ट बी के नेक्स्ट रूल की तरफ।
नेक्स्ट रूल है कि बी और कहाँ साइलेंट रहता है वो हम सीखेंगे। टी से पहले आया बी, किससे पहले? टी से, यानी टी से पहले, टी से पहले यदि बी आता है, टी से पहले यदि क्या आता है, बी आता है तो साइलेंट रहता है। बी क्या रहता है? साइलेंट रहता है, उसे नहीं बोला जाता है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पर लिख रखा है डी ई बी टी, ठीक है, तो एंड में टी है, इससे पहले क्या है, बी है, यहाँ पर देखिए बी है, तो ये है डेट, क्या है, ये है डेट, इसे पढ़ देंगे डेट, ठीक है, इसे डेप्ट नहीं पढ़ेंगे, इसे पढ़ेंगे डेट। नेक्स्ट है डाउट, यहाँ पर भी बी जो है वो साइलेंट है, डाउट, इसे क्या पढ़ेंगे, डाउट। फिर है subtle, S U B T L E, अब इसे कई लोग जो है सबटल पढ़ लेते हैं, कई लोग जो है वो सबटल पढ़ लेते हैं, लेकिन नहीं, सबटल नहीं पढ़ना है, ये है सटल। ये क्या है गाइस, सटल। इसे प्रोनाउंस क्या करेंगे, सटल, क्योंकि यहां पर जो बी है उसके बाद टी, अर्थात टी से पहले बी है, तो बी को कभी पढ़ा नहीं जाएगा, रीड नहीं किया जाएगा, इस बात को आप ध्यान रखें। तो लगभग हमने कौन-कौन से नियम को पढ़ा है, बी साइलेंट एक बार रिवाइज कर लेते हैं। पहले हमने सीखा था यहाँ पे कि ए साइलेंट कहाँ रहता है, जब डबल एल वाई से पहले ए आए तो ए साइलेंट रहता है, साइलेंट रहता है, बोला नहीं जाता है, बोला नहीं जाता है। दूसरा हमने पढ़ा है कि जहां पर एम के बाद यदि बी आए, यानी एम के बाद बी आए तो बी क्या रहता है, साइलेंट रहता है, उसे पढ़ा नहीं जाता है, उसे पढ़ा नहीं जाता है। फिर एक बी का और रूल हमने पढ़ा है कि जब भी टी से पहले बी आए तो वो बी जो है वो साइलेंट रहता है, वो भी पढ़ा नहीं जाता, जैसे डेट है, डाउट है, सटल है, एटसेट्रा। ऐसे कई एग्जाम्पल होंगे गाइस। तो इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें। ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन को ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thanks for watching, keep learning.